हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। तो चलिए आज बनाते हैं aloo ka korma. तो उसके लिए हमें पहले आलू के ऊपर के छिलकों को निकालना है। मैंने पाँच छः आलू, पाँच छः आलू लिए हैं, उनके छिलकों को अब हमें अच्छे से निकाल लेना है। एक एक करके मैं सारे आलू के छिलके को निकालूँगी। मैंने आलू के छिलके सारे निकाल लिए हैं और आलू को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब अरे गिर गया मेरा आलू। तो ये वॉश हो गए हैं और तो इधर रख दी हमने कढ़ाई। और कोरमा के लिए तेल थोड़ा ज़्यादा ही चाहिए होता है क्योंकि हमें इसमें आलू फ्राई करने हैं। और तो दूसरी तरफ मैंने प्याज लिया है, टमाटर लिए हैं क्योंकि हमें मसाला रेडी करना है। इन सबको हमें काट लेना है, मोटा मोटा काट के जार में डालना है और एक प्यूरी रेडी करनी है। तो इधर मैं, मेरा ऑयल गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने आलू डाल दिए हैं फ्राई होने के लिए। ऊपर से डाला गया है नमक, थोड़ी सी हल्दी और अब हम इन्हें अच्छे से मिलाएंगे ताकि जो हमारे आलू है ना वो अच्छे से फ्राई हो जाए और पक जाए। बस कम से कम पाँच मिनट लगेंगे। तो इधर मैंने जार में ये सब डाल दिया है, ये हरी मिर्च। अब हमें इसका अच्छे से पेस्ट बना लेना है। तो ये मेरा पेस्ट हो चुका है रेडी। और इधर मेरे आलू भी हो चुके हैं फ्राई। तो जो मैंने मसाला रेडी किया था अब हम उस इसे डालेंगे। थोड़ा सा नमक और जो भी बेसिक मसाले होते हैं वो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब हमें इसे ढक के दो चार मिनट के लिए पकाना है। इधर मैंने दही ले लिया है। दही में मैंने हल्दी, लाल मिर्च के दो चम्मच डाले हैं और जो भी आपको मसाले पसंद है, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, आप वो डाल सकते हैं। मिक्स करके अच्छा सा पेस्ट तैयार करना है। ये मेरा पेस्ट हो गया रेडी। और इधर मेरा मसाला भी अच्छे से पक चुका है, ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने। तो अब जो मैंने मसाला वाली दही बनाई थी हमें वो डालनी है और इसे अच्छे से मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए ढक देना है। ये हो गई है रेडी। अब हम मैं इसमें कसूरी मेथी डालूंगी। वाह, aloo ka korma बहुत अच्छे से पक चुका है। ऑयल बिल्कुल साइड से छोड़ दिया गया है, छूट गया है। बहुत ही यम्मी aloo ka korma बना है। ये देखिए गाइस, अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूंगी। वाह, क्या मज़ेदार aloo ka korma बना है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।